बरसात के मौसम में ताज़ा और फ्रेश मक्के ना बड़ी आसानी से मिल जाते हैं। तो आज इसी से हम ना बहुत ही मज़ेदार सी पकौड़े की रेसिपी आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले हमें ना एक मक्का लेना है। इसको अच्छे से छील कर इसको हमें ना अच्छे से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद में इसको हमें ना बीच में से काटना है और उसके बाद में चाकू की सहायता से इसके हमें ना सारे बीजों को निकाल लेना है। ये कच्चा है तो बड़ी आसानी से निकल भी जाता है। वैसे आप मक्के की जगह ना फ्रोजन कॉर्न का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी आपको ना बड़ी आसानी से मार्केट के अंदर मिल जाते हैं। तो सभी के बीज हमें ना इसी तरीके से निकाल के तैयार कर लेना है। सारे बीज मैंने निकाल लिए हैं, अब इन्हें हमें ना एक बर्तन के अंदर निकाल देंगे। तो अगर नाप कर देखें तो यहाँ पे मैंने ना एक कप यहाँ पे मक्के का इस्तेमाल किया है। तो इसे हम एक बर्तन के अंदर निकाल देंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे यहाँ पे नमक। आधी चम्मच यहाँ पे मैंने नमक लिया है और एक चम्मच हम इसके अंदर यहाँ पे डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कलर बहुत अच्छा आता है इसे। साथ में हम बाइंडिंग के लिए इसके अंदर डालेंगे यहाँ पे बेसन। तो एक चौथाई कप मैंने बेसन का इस्तेमाल किया है, तो एक साथ में हम बेसन नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके बेसन डालेंगे और इसे एक बार अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और मिलाने के बाद में हमें करना क्या है कि हाथ से ना इस तरीके से हमें इसको मसलते हुए जाना है ताकि जो कॉर्न के अंदर जो थोड़ा सा भी मॉइस्चर है वो सारा बाहर निकल जाए। तो एक बार हाथ से हमें इस तरीके से इसको दबाते हुए जाना है और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ये देखिए, इसे मैंने ना अच्छे से मिला लिया है। अब हमें यहाँ पे बेसन थोड़ा कम लग रहा है तो एक चम्मच हम इसके अंदर बेसन का और डाल देंगे और इसे भी ना अच्छे से हाथ से मिलाते हुए हमें इसको मिक्स कर लेना है। अब थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डाल देंगे तो एक साथ में हमें पानी नहीं डालना है और इसमें ज़्यादा पानी का भी इस्तेमाल नहीं किया जाता है, सिर्फ एक चम्मच पानी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो पानी डालने के बाद में हाथ से इस तरीके से हमें इसको मिलाना है और मिलाने के बाद में आप देख सकते हैं इसकी बहुत ही बढ़िया सी बाइंडिंग आ चुकी है। इसमें हमने ज़्यादा मसालों का भी इस्तेमाल नहीं करना है। वैसे आप चाहें ना तो आप इसके अंदर हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्याज भी आप डाल सकते हैं। अभी दूसरी साइड में हमें ना एक पैन या फिर कढ़ाई लेंगे, तेल गर्म करने के बाद में इसके अंदर ना एक एक करके ऐसे पकौड़े उतारते हुए जाना है। जब ये एक साइड से पक जाएंगे तो इन्हें हमें पलटना है और गैस की फ्लेम को यहाँ पे मैंने मीडियम में रखा है और उलट पुलट कर इनको हमें ना अच्छे से क्रिस्प कर लेना है। और अभी आप देख सकते हैं हमारे बहुत ही बढ़िया, बहुत ही क्रिस्पी जो कॉर्न पकौड़े हैं वो बनके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो इन्हें हम निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट के अंदर। और एक यहाँ पे मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही क्रिस्पी हमारे जो कॉर्न पकौड़े हैं बनके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनके तैयार होते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तोड़ने से पता चल रहा है कि कितने क्रिस्पी हमारे जो पकौड़े बनके तैयार हो चुके हैं। अब इसको ना थोड़ा और टेस्टी बनाने के लिए हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला। जब आप इसे सर्व करें तो आप इसे चाट मसाला के साथ में सर्व करें और हरी चटनी और सॉस के साथ में बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो आप भी बारिश के मौसम में इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना। और आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। और ये वीडियो कौन सी जगह से देख रहे हैं ये भी हमें जरूर।